सुबह सुबह आँख खुली, बहुत ही मौसम सुंदर था, कोयल के गूंज से आँख खुली। फिर मैंने ठाकुर माँ स्वामी जी को प्रणाम किया और थोड़ी सी मेडिटेशन के बाद मैं बाहर देखी तो हल्का हल्का सा बारिश हो रहा था तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं चांस नहीं छोड़ूँगी, मैं ऐसे दिनों में RAMKRISHNA MISSION में जाऊंगी। और ये मेरी <laughs> नानी है, नानी तो पूरा साफ़ करने लगी है। बस ये बाहर से मौसम दिख रहा है, बहुत सुंदर है। मतलब थोड़ा और थोड़ा सा चाय भी मैंने पी ली और पी के फिर पी के फिर मैं निकली, निकल के पहुंच गई फिर RAMKRISHNA MISSION. वहाँ पर ये दो गार्ड है <laughs> और ये जो रास्ता है, ये रास्ता जाती है सीधे अंदर। वहाँ पर एक फ्री चैरिटी हॉस्पिटल है और ये तो गार्ड साहब जा रहे हैं, <laughs> बहुत अच्छे आदमी हैं बेचारा। और ये है ऑडिटोरियम हॉल। यहाँ पर हमेशा फंक्शंस वगैरह जो होता है, स्पिरिचुअल फंक्शंस यहीं पर होता है। ये है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस RAMKRISHNA MISSION का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस। और ये है बुक शॉप, यहाँ पर स्पिरिचुअल बुक्स बिकते हैं बहुत ही कम रेट में, ताकि लोग को पढ़ने पढ़ें इसे। और ये है तपोवन के नज़ारा देखिए। मैं तो यहाँ पर बस खो जाती हूँ आने से, मैं घंटों यहाँ पर बैठी रहती हूँ और मेरा एक बहुत ही फेवरेट स्पॉट है। लेकिन आज कोई और वहाँ पर पहले से <laughs> असर जमाए हुए हैं। अब तो वो तो ध्यान तो कर नहीं रहे हैं, पर मोबाइल में अपने सारा ध्यान मोबाइल में लगाए हुए हैं, दिख नहीं रहा है आपको। <laughs> कोई बात नहीं, मेरे से पहले आए आए हैं तो उन्हीं उन्हीं का जगह है। और ये है एक लोटस का पॉन्ड, यहाँ पर लोटस उगते हैं और साधु लोग यहाँ पर लोटस उगाते हैं और वो ठाकुर जी को शाम के वक्त जब आरती होता है तब दिया जाता है। बहुत ही सुंदर है। आज तो लोटस है नहीं, अभी गर्मी में इतना लोटस नहीं हो रहा है। ये तपोवन का नज़ारा देखिए और इतना सुंदर है यहाँ का नज़ारा। ये तो कटहल का एक प्लांट है, आप ऊपर से नीचे तक बस फल ही फल लदे हुए हैं। आश्रम में है तभी ये सेफ है, अभी भी झूल रहे हैं। और ये चारों तरफ का नज़ारा देखिए, बस आप यहाँ आएंगे तो बस खो जाएंगे। ये Bhubaneswar, उड़ीसा का कैपिटल Bhubaneswar, Bhubaneswar का RAMKRISHNA MISSION है ये।
যেন নিয়ে যান, মা না যেতে চাইলে তো যাওয়া হবে না।
और मैं फिर आगे चल पड़ी। आगे चल के नीचे का जो रूम है वहाँ पर ठाकुर जी का ये पूर्ण समाधि का चित्र है, परमहंस देव की ये पूर्ण समाधि का चित्र है। और ये सब उनके जो बारह शिष्य थे उन्हीं का सब चित्र लगाए गए हैं। हम इसको कभी भी आते हैं तो उनको सब प्रणाम करते हैं। और ये रूम है उनके जो मानस पुत्र थे राजा महाराज उन्हीं का ये रूम है। एक्चुअली यही इस आश्रम को इन्होंने ही बसाए थे। तब ये सारा अंचल पूरा जंगल था और मतलब ऐसे जंगल था कि स्टेशन से यहाँ तक आने के लिए अभी तो दस मिनट लगता है, लेकिन तब साढ़े तीन घंटा लगता है। वो भी एकमात्र साधन था बैलगाड़ी। ये रामकृष्ण परमहंस देव की पत्नी है, धर्म पत्नी। और ये तो स्वामी विवेकानंद जी है, आप लोग जानते ही हो। और ये बाकी जितने सब उनका शिष्य थे, बारह शिष्य थे, उन्हीं का भक्त भी कुछ थे, उन्हीं का सब चित्र लगाया हुआ है। और ये उनका रूम है। उनके रूम में अब ये सब हम लोग का जो गुरु हुए हैं अब तक, मतलब रामकृष्ण ऑर्डर में जितने गुरु अब तक बने हुए हैं, सभी का ये चित्र है। हम यहाँ पर भी प्रणाम करते हैं। और यहाँ पर मेरे गुरु जी जो अभी देह में नहीं है, शरीर में नहीं है, उनका भी चित्र लगाया गया है। और जब वो शरीर, गुरुओं ने जब शरीर छोड़ देते हैं तभी यहाँ पर उनके चित्र लगाया जाता है, ऐसे नियम है। तो यह तो आ, सभी का नाम भी लिखा। ये है राजा महाराज जो कि श्री रामकृष्ण देव के मानस पुत्र थे, उन्हीं के इस्तेमाल किया हुआ गया हुआ सब सामान भी है। ये देखिए जूता है, सौ डेढ़ सौ साल पुराना जूता है, लेकिन अभी भी ये चमक रहा है। इतना मेंटेन करते हैं साधु लोग, जो सेवक है यहाँ वो कर ऐसे मेंटेन करते हैं। उनका सब यूज़ किया हुआ ये सामान, ये छड़ी और ये गाड़ू और ये है उनका कुछ वस्त्र। अभी भी देखिए जैसा लगता है अभी कहीं बाहर गए हैं, बस आ ही रहे हैं, आ ही जाएंगे अभी, ऐसे लगता है। इत, इतना मेंटेन होता है। ये डेढ़ सौ दो सौ साल की पुरानी है, फिर भी हर दिन इसको बिना गैप दिए हुए हर दिन इसका मेंटेन मेंटेन किया जाता है। अभी ये जो आगे का गली दिख रहा है, ये इसके आखिर में किचन है, भगवान ठाकुर जी का भोग लगता है। और ये जो सीढ़ी है, हाँ ये जो है ये किचन का आगे जाके किचन है। और इसके बाद ये सब साधु निवास है। साधु लोग, ब्रह्मचारी लोग, साधु लोग मेन रहते हैं, ब्रह्मचारी लोग का जो रूम है वो अलग है। और यहाँ ये जो है आगे जब जब को दिख रहा है, यहाँ पर जो गुरु आते हैं, गुरुजी जब आते हैं तब यहीं पर दर्शन होता है उनका। और ये आम का प्लांट है, यहाँ सारे बहुत सारे आम प्लांट का प्लांट है, कोई तोड़ता नहीं है, बस ऐसे ही रहता है। <laughs> लेकिन हम नीचे गिरने से एक दो उठा ही लेते हैं, लोभ नहीं छोड़ते। <laughs> और फिर ऊपर आने के पहले दरवाजे घुसते ही यहाँ चरणामृत रखा जाता है। और यहाँ पर ज़्यादातर तो मेडिटेशन ही होता है, कुछ तामझाम तो यहाँ नहीं होता है। बस पूरा शांत सा सुगंध सा वातावरण है, ताकि आते ही बस आपका मन स्थिर हो जाए। ये चारों तरफ का नज़ारा मैं ज़रा दिखा देती हूँ।
बस कोई कोई रोक टोक नहीं, किसी धर्म का, किसी जाति का कोई भी आदमी, चाहे भक्त हो या ना भक्त हो और दीक्षित हो ना हो, कोई बात नहीं, आके यहाँ पर कुछ देर खुद में खोया रहता है।
और ये है माहौल।
<laughs> कोई भी आके यहाँ पर मेडिटेशन करता है, कोई भी आ सकता है, कोई ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे मंदिर कोई भी जा सकता है, वही इसी तरह यहाँ पर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई किसी को कोई मनाही नहीं है। कोई भी आ सकता है, यहाँ पर बैठ सकता है और मेडिटेशन कर सकता है अपने तरीके से, बस जिसका जो मन चाहे कर सकता है। कुछ नहीं तो चुपचाप बैठो, बस सुकून भरी माहौल है, चुपचाप बैठे रहो। ये है रामकृष्ण परमहंस देव की जो मंदिर, ये मैं पूरा दिखा रही हूँ धीरे से। देखिए चारों तरफ का माहौल इतना, और ये डेली मेंटेन होता है, हर दिन इसको ऊपर से नीचे तक झाड़ा पोछा किया जाता है, कहीं भी आपको थोड़ी सी भी धूल नहीं मिलती। ये रामकृष्ण परमहंस देव की बहुत सुंदर श्वेत पत्थर की मूर्ति है और ये सन्यासी पुजारी सन्यासी जी लगे हुए हैं, ठाकुर जी का आरती करेंगे शायद अभी। ये मॉर्निंग आरती है।